अपने subconscious mind को किसी चीज पर यकीन कैसे दिलाएं? subconscious mind हमने बहुत बार सुना है कि ये हमारी जिंदगी में बहुत अहम भूमिका निभाता है, ये हमारे एक्शंस को नियंत्रित करता है, ये हमें एक सवाल पर लाकर खड़ा कर देता है, subconscious mind क्या है और इसकी शक्ति का हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या subconscious mind को ट्रेन करना संभव है? subconscious mind और इसके प्रोग्रामिंग के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए। subconscious mind क्या है? हमारे दिमाग के दो हिस्से हैं, कॉन्शियस माइंड और subconscious mind. कॉन्शियस माइंड हमारे दिमाग के क्रिटिकल थॉट को कंट्रोल करता है और subconscious mind हमारे दिमाग का वो शक्तिशाली हिस्सा है जो हमारे एक्शन में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। subconscious mind सारे डॉट्स को कनेक्ट करके चीजों को स्मूथली चलाने में मदद करता है। परिस्थिति के अनुसार ये मेमोरी बैंक, गाइडेंस सिस्टम और इंफॉर्मेशन प्रोसेसर का काम करता है। subconscious mind कहां स्थित है? साइको एनालिटिक थ्योरी के अनुसार हमारा subconscious mind दिमाग के लिम्बिक सिस्टम में है। दिमाग का ये हिस्सा यादों, भावनाओं, इंस्टिंक्ट और ध्यान से जुड़ा है। आम भाषा में कहें तो subconscious mind दिमाग के पिछले हिस्से में स्थित है। आइए अब बात करते हैं कि subconscious mind काम कैसे करता है। साइको एनालिसिस के अनुसार subconscious mind दिमाग तक पहुंचने वाली जानकारियों को इकट्ठा करता है, उसे प्रोसेस करता है और फिर जरूरी जानकारी को कॉन्शियस माइंड तक पहुंचाता है। कॉन्शियस और subconscious mind बस इमोशनली चार्ज थॉट्स के जरिए ही बात कर सकते हैं। ये सकारात्मक और नकारात्मक भावनाओं दोनों के लिए काम करते हैं। सकारात्मक विचारों से ज्यादा प्रभाव नकारात्मक विचारों का होता है। subconscious mind की तुलना एक जंगली बंदर के साथ की जा सकती है जो बिना थके घंटों जागा रहता है। कॉन्शियस माइंड हमारे अवेयरनेस में जितनी भी भावनाएं, विचार, यादें और इच्छाएं होती हैं उन्हें स्टोर करके रखता है। दिमाग का ये हिस्सा रेशनल और लॉजिकल थिंकिंग से जुड़ा हुआ है, जबकि दूसरी तरफ subconscious mind हमारे अवेयरनेस के बाहर वाली भावनाओं, विचारों और यादों को स्टोर करके रखता है। हमारे subconscious mind के कंटेंट्स को दर्दनाक माना जाता है। यहाँ डर, चिंता और मतभेद जैसे अप्रिय भावनाएं पाई जाती हैं। ये ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम भूलना चाहते हैं, पर ये हमारे दिमाग के किसी कोने में रह जाते हैं। हमारी इच्छाएं और आकांक्षाएं कॉन्शियस माइंड में विकसित होती हैं और हमारा subconscious mind स्टिमुलस मिलने पर प्री प्रोग्राम्ड तरीके से काम करता है। जब आपका कॉन्शियस माइंड काम नहीं कर रहा होता है तब आपका subconscious mind आपके बर्ताव को नियंत्रित करने लग जाता है। कॉन्शियस माइंड चंचल होता है पर subconscious mind जिद्दी होता है। कॉन्शियस माइंड अतीत, वर्तमान और भविष्य में घूमते रहता है, पर subconscious mind हमेशा वर्तमान में ही रहता है। अब बात करते हैं कि अपने दिमाग को कैसे रीप्रोग्राम करें। हमारे दिमाग की तुलना रनवे ट्रेन से की जा सकती है। इसका अपने गति या दिशा पर कोई नियंत्रण नहीं होता, पर हम इसे ऐसे ही चलने नहीं दे सकते। अपने दिमाग पर नियंत्रण पाने के लिए आपको सबसे पहले अपने subconscious mind की शक्ति को पहचानना होगा। इसके फंक्शनिंग में और नकारात्मक भावनाओं को हटाने में पॉजिटिव भावनाएं बहुत बड़ी भूमिका निभाती है, इसलिए ये जरूरी है। आप इन subconscious mind एक्सरसाइजेस की मदद से अपने दिमाग को ट्रेन कर सकते हैं और रिप्रोग्राम कर सकते हैं। पहला, खुद को सफल होने का अवसर दें। खुद को खुश रहने का और अपने सपनों को पूरा करने का अवसर दें। अगर आपका subconscious mind सफलता को गिल्ट के साथ देखता है तो इसे सकारात्मक अफर्मेशंस की मदद से बदलने की कोशिश करें। दूसरा, एक कोशिश करें। सफलता पर विश्वास करना जरूरी है, पर उससे भी ज्यादा जरूरी सफलता पाने की कोशिश करना है। जब आप संभावनाओं को ढूंढेंगे तभी आपको सफलता मिलेगी। तीसरा, दूसरों की वजह से आगे बढ़ने से ना रुकें। आपके आसपास के लोग बार-बार आपको आपके सपनों के रास्ते में आने वाली मुश्किलें याद दिलाएंगे, पर उनकी वजह से आप प्रयास करना बंद ना करें। ये नकारात्मकता उनकी परिस्थिति को बयान करता है, इसका आपकी परिस्थिति से कोई लेना देना नहीं है। चौथा, खुद को सकारात्मक वातावरण में रखें। सकारात्मक अफर्मेशन, प्रेरक संदेश और प्रेरणादायक उदाहरणों की मदद से सकारात्मक मानसिकता बनाए रखें। उम्मीद की एक किरण आपके प्रयासों को और भी ज्यादा बढ़ा देती है। पांचवां, सफलता के बारे में वर्तमान काल में सोचें। आप अपने सपनों को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, पर आपको ऐसे सोचना है जैसे कि आपने अपने सपनों को ऑलरेडी हासिल कर लिया हो। इसका मतलब अपने अफर्मेशंस, विजुअलाइजेशंस और दूसरे मैनिफेस्टेशन एक्सरसाइजेस में सफलता को वर्तमान काल में परिभाषित करें।
छठा, अपने सीमित विश्वासों को पहचानें और उन्हें हटाएं। आपके सफलता के रास्ते में सीमित विश्वास बहुत बड़ी बाधा पैदा करते हैं। ये आपको आपके लक्ष्यों तक पहुंचने से रोकते हैं। इन्हें पहचानें और फिर इन्हें हटाने पर काम करें। दृढ़ता और धैर्य हमेशा काम आते हैं। सातवां, एक आभार पत्रिका लिखना शुरू करें। अपनी जिंदगी में मौजूद सभी चीजों के लिए शुक्रगुजार रहें। यह आपको सकारात्मकता देगा। ये चिंता, संदेह और असंतुष्टि जैसे नकारात्मक भावनाओं को कम करता है। आठवां, अपनी इच्छाओं की मांग करने से हिचकिचाए नहीं। ये आत्मविश्वास का एक हिस्सा है। आपको अपने सफलता पर विश्वास करना होगा। आपके मन में अपनी सफलता को लेकर कोई संदेह नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये आपको अपनी इच्छाओं की मांग करने से रोकेगा। खुद पर विश्वास करें और अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ें। आज का अंतिम विचार, आपका दिमाग ही आपको आपकी मनचाही जिंदगी की तरफ ले जा सकता है। माइंड प्रोग्रामिंग techniques पर महारत हासिल करके आप अपने दिमाग को नियंत्रित कर सकते हैं। यह आपको आपके लक्ष्यों को हासिल करने में मदद करेगा। subconscious प्रोग्रामिंग के जरिए आप अपने दिमाग को रिवायर करके अपनी जिंदगी में खुशियां और सफलता ला सकते हैं। अगर आप इसमें वन टू वन गाइडेंस और सहायता चाहते हैं तो आप आज ही Thoda Hatke का master the law of attraction workshop join कर सकते हैं।